Hello everyone, I hope you all doing great. आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे यूपी RO/ARO के हिंदी सेक्शन में पूछे जाने वाले विलोम शब्दों का। तो आपको one by one total six topic provide किए जाएंगे। तो उसकी फर्स्ट कड़ी में ये विलोम शब्द आपको कंप्लीट करवाए जा रहे हैं हरदेव बाहरी जी की बुक से। तो स्टार्ट करते हैं। इसमें जितने भी विलोम शब्द दिए गए हैं उनको हम लोग क्विक रिवाइज करेंगे, पढ़ेंगे और आपको इस वीडियो को दो से तीन बार ज़रूर सुनना है ताकि आपको अच्छे से याद हो जाए। तो जो इसमें पहला दिया गया है इस बुक में अंगीकरण, तो अंगीकरण का जो विलोम होता है वो होता है अनअंगीकरण, ठीक है। अंगीकार का होता है अनंगीकार, ठीक है। नेक्स्ट देखिए अंत का क्या होता है, अंत का होता है आदि, अंत का आदि। अंतरंग का होता है बहिरंग, अंतरंग का बहिरंग। अंतर्द्वंद का क्या होता है, तो ये बहिर्द्वंद होता है। अंतर्मुखी तो ये बहिर्मुखी। अंत मतलब अंदर, बहिर् मतलब बाहर। तो इस तरीके से ये तो आपको अच्छे से आता ही होगा, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अंतिम का हो जाएगा अनंतिम और आरंभिक। अंदर का हो जाएगा बाहर, ओके। अंधकार का क्या होगा, तो अंधकार का हो जाएगा प्रकाश, अंधकार का हो जाएगा आपका प्रकाश। अंधेरा का उजाला, ठीक है। देखिए अंधकार का उजाला नहीं होगा, अंधकार का हो जाएगा प्रकाश, अंधेरा का हो जाएगा उजाला। नेक्स्ट देखिए अकंटक का क्या हो जाएगा, कंटकित, ठीक है। अकंटक मतलब जिसमें कांटा ना हो और कंटकीर्ण का होगा मतलब कि जिसमें कांटे भरे हुए हो। अकर्मक का सकर्मक हो जाएगा। अकेला का हो जाएगा दुकेला, अकेला मतलब एक आदमी, दुकेला मतलब दो आदमी। अक्षत का क्या हो जाएगा, विक्षत। अक्षम का हो जाएगा सक्षम। अखंडनीय का हो जाएगा खंडनीय, ठीक है। अ इसमें से हटा देंगे तो खंडनीय हो जाएगा। अगम का हो जाएगा सुगम, अगला का पिछला, अगवाड़ा का पिछवाड़ा, अगाड़ी का पिछाड़ी, ठीक है। नेक्स्ट देखिए अग्नि का हो जाएगा जल, अग्र का हो जाएगा पश्च, अग्रगामी का हो जाएगा पश्चगामी, ठीक है। अग्रज, अग्रज मतलब बड़ा और अनुज मतलब छोटा, ठीक है। अग्रज का हो जाएगा अनुज। अच्छा का हो जाएगा बुरा और खराब, बुरा और खराब दोनों ही ये विलोम शब्द हो जाएंगे। अच्छाई का हो जाएगा बुराई, अच्युत का हो जाएगा च्युत। नेक्स्ट देखिए ये इंपॉर्टेंट है, अज्ञ का क्या मतलब होता है, तो विज्ञ का क्या मतलब होता है। देखिए अज्ञ मतलब होता है ना जिसको ज़्यादा बुद्धि न हो, अज्ञ, अ लग गया मतलब वो निगेटिव पॉइंट हो जाता है। वी लग गया और प्र लग गया तो वो बुद्धिमान होता है, तो बुद्धिमान हो जाएगा विज्ञ और प्रज्ञ, और जिसके पास बुद्धि ना हो तो वो अज्ञ हो जाएगा।
दोनों ही होंगे इसके पर्याय विलोम शब्द, आप ध्यान में रखिएगा। अटल का हो जाएगा डावाडोल और ढुलमुल। अटल मतलब जो हिले ना, लेकिन जो डावाडोल या ढुलमुल होता है वो मतलब हिलता डुलता रहता है। अति का हो जाएगा न्यून, बहुत कहते हैं ना, अरे इस चीज़ की बहुत अति हो गई, बहुत ज़्यादा हो गया है, न्यून मतलब होता है कम। अतिक्रमण का हो जाएगा अनतिक्रमण, अतिक्रमण का अनतिक्रमण। अतिवृष्टि का हो जाएगा अनावृष्टि, अतिवृष्टि का अनावृष्टि। अतुल का तुल्य, अतुल, अतुल क्या होता है, जिसका तुलना ना किया जा सके, बट जिसकी तुलना की जा सके वो तुल्य, ठीक है। तो इस तरीके से हमारे यहाँ पे नेक्स्ट हम देखते हैं, तो ये हमारा हो गया यहाँ पे, ओके। अब यहाँ पे हम नेक्स्ट देख लेते हैं, फिर नीचे देखेंगे। अत्यधिक का हो जाएगा अत्यल्प, ठीक है। अत्यधिक जो कोई बहुत चीज़ होती है तो उसका हो जाएगा विलोम शब्द अत्यल्प। अथ का हो जाएगा इति, अथ का इति ये बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है, अथ का इति। अथाह का हो जाएगा छिछला, अथाह मतलब बहुत ज़्यादा पानी, छिछला मतलब ज़्यादा पानी ना हो, जैसे ऐसे कहते हैं ना यहाँ पे तो अथाह पानी है मतलब बहुत गहरा। छिछला मतलब होता है दिखता रहता है, जो चट्टान नीचे की दिखती रहती है, छिछला। अदृश्य का दृश्य, अद्यतन का अनद्यतन और पुरातन। अद्यतन मतलब होता है अभी, ठीक है। अनद्यतन या पुरातन मतलब होता है बाद में, जैसे कि बहुत पहले का, पुरातन मतलब प्राचीन, अद्यतन मतलब अभी वाला चीज़। अधम का हो जाएगा उत्तम, ठीक है। अधिक का हो जाएगा न्यून, अल्प और थोड़ा। अधिक का जो विलोम हो जाएगा न्यून, अल्प और थोड़ा। अधिकतम का जो विलोम होगा अल्पतम होगा, ठीक है। अधिकता का अल्पता हो जाएगा। अधिकारी का अनाधिकारी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, अधिकृत का अनधिकृत हो जाएगा, अधिगत का अनधिगत, अधिगम्य का अनधिगम्य, अधिमूल्यन का अवमूल्यन। अधिमूल्यन क्या होता है, ज़्यादा मतलब मूल्य, और अवमूल्यन, अव अगर लग जाए तो मूल्यों में गिरावट, ठीक है। अधिष्ठित का क्या हो जाएगा, अनधिष्ठित। अधीन का क्या हो जाएगा, अनधीन या फिर स्वतंत्र। अधिव्यवसाय, अंध्यवसाय, ठीक है। अनंत का हो जाएगा शांत और ससीम। ध्यान रखिएगा ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अनंत का विलोम ससीम और शांत होता है, ये वाला श नहीं होगा, ठीक है। कौन सा वाला स होगा, ये वाला सपेरा वाला स। उसके बाद देखिए अनाजी का हो जाएगा फलाहारी, जो अनाज खाता हो लेकिन जो फल पे रहता हो, अनाजी का फलाहारी। अनाथ का हो जाएगा सनाथ। अनाहूत का हो जाएगा आहूत। आहूत मतलब होता है बुलाना, ठीक है, किसी को बुलाना, जैसे सत्र आहूत होता है मतलब सत्र बुलाई जाती है, तो अनाहूत न बुलाया गया, आहूत बुलाया गया। अनिवार्य का हो जाएगा निवार्य, ठीक है। अनिवार्य मतलब होता है कि बिल्कुल कंपलसरी है, ये करना ही है।
उसका जो विलोम हो जाएगा निवार्य। अनुकूल का हो जाएगा अनुकूल, अनुकूल। देखिए ध्यान रखिएगा, अन लगा है, ठीक है, अनुकूल, अनुकूल और प्रतिकूल। अनुकूलता तो ये प्रतिकूलता, अनुक्रिया प्रतिक्रिया हो जाएगा, अनुग्रह विग्रह हो जाएगा, अनुज अग्रज, अनुदार उदार, अनुभव अनुभवहीनता, अनुभवी अनुभवहीन, अनुभूत अनभूत, अननुभूत, ठीक है, अनुभूत का हो जाएगा अननुभूत। नेक्स्ट देखिए अनुमत, तो इसका हो जाएगा अनुमत का अननुमत और अनुयायी का विरोधी, ठीक है। अब यहाँ नेक्स्ट देख लेते हैं, अनुरक्त का हो जाएगा विरक्त, अनुरक्ति का होगा विरक्ति, अनुराग का विराग, अनुरूप का हो जाएगा अनुरूप, अनुलोम का हो जाएगा प्रतिलोम, अनुशासित का हो जाएगा अनुशासनहीन, अनुशासित का अनुशासनहीन, अन्यायी का न्यायी और न्यायशील, अन्वय का हो जाएगा अनन्वय, अन्वित का हो जाएगा अनन्वित, ठीक है, अनवन अन्विति, अन्विति का हो जाएगा अनन्विति, अपकर्ष का उत्कर्ष, अपना का पराया, अपनापन परायापन, ओके। अपमान का हो जाएगा सम्मान, अपराधी का निरपराध, ठीक है, निरपराधी नहीं होगा, निरपराध। अपेक्षा का उपेक्षा, अपेक्षित अनपेक्षित उपेक्षित, अभिज्ञ का अनभिज्ञ, अभिज्ञता अनभिज्ञता, ठीक है, अन अन देखिए लगा है, अभिनंदनीय निंदनीय, अभिप्रेत अनभिप्रेत, अभिमानी निरभिमान, अभिमुख प्रतिमुख, ठीक है, अभिमुख प्रतिमुख इसका विपरीत हो जाएगा, अभिमुख का प्रतिमुख, अभिलाषित अनभिलाषित, ठीक है, अभिलाषा मतलब इच्छा करना, अभिव्यक्त अनभिव्यक्त, अभिसरण अपसरण, अपसरण अभिसरण, अभ्यस्त का हो जाएगा अनभ्यस्त, अभ्यास का अनभ्यास, अमर का हो जाएगा मर्त्य, अमावस्या का पूर्णिमा, अमित का परिमित, अमीर गरीब। फिर क्या है नेक्स्ट, अमृत का हो जाएगा विष, अर्जन का व्ययन, अर्जन मतलब कोई चीज अर्न करना, ठीक है, कोई चीज अर्न करना या कमाना, और व्ययन मतलब होता है उसे खर्च कर देना। अर्जित का हो जाएगा अनर्जित, ओके। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, अर्थ का हो जाएगा अनर्थ, अर्थवान, अर्थहीन या निरर्थक, अर्पण, ग्रहण, अर्वाचीन, प्राचीन, अर्हता, अनर्हता। अल्प का हो जाएगा महा, बहु और प्रचुर, अल्प का। अल्पकालीन का हो जाएगा दीर्घकालीन, अल्पज्ञ का हो जाएगा बहुज्ञ, अल्पज्ञ का बहुज्ञ, अल्प प्राण तो ये महाप्राण हो जाएगा, अल्पमत का बहुमत, अल्पसंख्यक तो बहुसंख्यक हो जाएगा, अल्पायु का दीर्घायु, अवकाश का अनवकाश, अवगत का अनवगत, अवनत का उन्नत, अवनी का अंबर, अवनी मतलब होता है पृथ्वी, अंबर मतलब होता है आकाश, ठीक है, जैसे आकाश पाताल होता है तो उसी तरीके से अवनी का अंबर, अवर का प्रवर, अवलंबित का अनवलंबित, अनवलंबित, ठीक है, अवशेष निःशेष, अवशेष मतलब बचा हुआ, निःशेष मतलब कुछ भी शेष नहीं, कुछ भी बचा हुआ नहीं। अवसर का अनवसर, अवस्थित अनवस्थित, अवाक सवाक, अवाक मतलब बिल्कुल आश्चर्यचकित होना, अवाक मतलब कुछ भी बोल बोल ना पाना, सवाक मतलब बोल पाना। अविचल का हो जाएगा निचल, डावाडोल या ढुलमुल, ठीक है, अविचल मतलब जो आ, चल फिर ना सके तो इसका विलोम हो जाएगा निचल, डावाडोल और ढुलमुल, मतलब ये चल फिर सकता है, ढुलमुल है मतलब गिर सकता है ऐसे। अविच्छिन्न विच्छिन्न हो जाएगा। अविस्मरणीय विस्मरणीय, अशक्त सशक्त, अशन अनशन, अश्लील श्लील। उसके बाद देखिए असंभव का संभव, असली का नकली, असीम का ससीम, ठीक है, जैसे देखिए अभी हमने अनंत पढ़ा था, अनंत का भी ससीम था और शांत था, ठीक है, इस तरीके से था अनंत का, तो उसी तरीके से यहाँ पे भी असीम का ससीम विलोम होगा। असुविधा का सुविधा, असूया का अनसूया, अस्त का उदय, अस्तित्व का अनस्तित्व, अस्त्रीकरण का निरस्त्रीकरण, अस्वस्थ का स्वस्थ, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं अहंकार का अनअहंकार, अहंकारी का निरहंकार, अहिंसा का हिंसा, अंतर या आंतर का बाह्य, आकर्षक का अनाकर्षक या अपकर्षक या फिर विकर्षक। आकर्षण का क्या हो जाएगा? अनाकर्षण, अपकर्षण, विकर्षण। आकाश का पाताल, आकीर्ण का विकीर्ण, आक्रमण का प्रतिरक्षा, आक्रमण का प्रतिरक्षा, आक्रांत का अनाक्रांत, आक्रामक का आक्रामित। देखिए आक्रामक का क्या होगा? आक्रामित, ठीक है, विलोम शब्द। आगत का अनागत, आगमन का प्रस्थान, आगामी विगत, आने वाला मतलब आगामी और विगत मतलब गया, बीत गया।
आग्रह का दुराग्रह, आचार का अनाचार, आच्छादित का अनाच्छादित, आज़ादी का गुलामी, आज्ञाकारी का अनाज्ञाकारी या फिर अवज्ञाकारी। देखिए अवज्ञाकारी मतलब क्या होता है? मतलब आज्ञा की उलाहना करना, मतलब आज्ञा न मानना, अवज्ञा करना, ठीक है। आज्ञा पालन का देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट, आज्ञा पालन का विलोम होगा अवज्ञा, ठीक है। और आडंबर का सादगी, आडंबर मतलब दिखावा करना, सादगी मतलब सिंपलिसिटी। आडंबरपूर्ण मतलब बहुत दिखावा करना, तो इसका हो जाएगा विलोम आडंबरहीन। आतुर का अनातुर, आतुर मतलब बहुत ज़्यादा ईगर हो, बहुत ज़्यादा क्यूरियोसिटी हो, उत्सुक हो, और अनातुर मतलब आतुर न हो। आत्मनिर्भर का अनुजीवी या परजीवी, आदर का अनादर या निरादर, आदान का प्रदान, आदि का अंत, आद्य का देखिए अंत्य हो जाएगा, आद्य का अंत। आदृत का हो जाएगा अनादृत या फिर निरादृत, तिरस्कृत, ठीक है। आदृत मतलब होता है आदर करना। आधिक्य का क्या हो जाएगा? अनाधिक्य। आधुनिक का प्राचीन या पुराना। आध्यात्मिक का सांसारिक। ध्यान रखिएगा, आध्यात्मिक का क्या हो जाएगा विलोम शब्द? सांसारिक। आनंद का विषाद या फिर शोक। आनंदमय का हो जाएगा विषादपूर्ण या फिर शोकमन, शोकमग्न। आना जाना, आपत्ति, संपत्ति, आपसदारी या दुजाएगी, ठीक है। आपसदारी का विलोम शब्द हो जाएगा दुजाएगी। <clears throat> नेक्स्ट देखते हैं, आबाद का हो जाएगा सूना या बर्बाद, आभ्यंतर का हो जाएगा बाह्य, आमंत्रित का अनामंत्रित, आमदनी का खर्च, आमदनी इनकम, खर्च एक्सपेंडिचर। आमिष का हो जाएगा निरामिष, आय का हो जाएगा व्यय, आयात का निर्यात, आयात मतलब कोई सामान आती है, निर्यात मतलब कोई सामान बाहर जाती है। आरंभ का हो जाएगा अंत, समापन या समाप्त। प्रारंभिक का हो जाएगा अंतिम, आराध्य का हो जाएगा दुराराध्य, आराम का हो जाएगा तकलीफ, आराम का देखिए विलोम हो जाएगा तकलीफ। आरूढ़ का हो जाएगा अनारूढ़, आरोह का अवरोह, आर्द्र का अनार्द्र या फिर शुष्क। आर्य का हो जाएगा अनार्य, आर्ष का हो जाएगा अनार्ष, आलसी का हो जाएगा कर्मठ या फिर कर्मण्य। आलोक का हो जाएगा अंधकार, आलोक मतलब प्रकाश, अंधकार मतलब अंधकार। आवर्तक का हो जाएगा अनावर्तक, आवर्षण का हो जाएगा अनावर्षण, आवश्यक का हो जाएगा अनावश्यक, आविर्भाव का हो जाएगा तिरोभाव या फिर अवसान, ठीक है। आवृत का हो जाएगा अनावृत, आवृष्टि का हो जाएगा अनावृष्टि, आवेशित का अनावेशित, आशा का हो जाएगा निराशा या फिर दुराशा, आशावादी का हो जाएगा निराशावादी।
आशीष का देखिए, आशीष मतलब आशीर्वाद देना और अभिशाप मतलब किसी को श्राप देना, तो आशीष का विलोम अभिशाप, आशीर्वाद का भी अभिशाप या शाप। आश्रित का अनाश्रित या फिर बेसहारा, आसक्त का हो जाएगा अनासक्त या फिर विरक्त। आसान का हो जाएगा मुश्किल, आसानी का हो जाएगा मुश्किल, आसीन का हो जाएगा अनासीन, आस्तिक का हो जाएगा नास्तिक, आस्तिकता का हो जाएगा नास्तिकता, आस्था का अनास्था। ठीक है, अब नेक्स्ट यहाँ बात कर लेते हैं। आहत का अनाहत, आहार्य का अनाहार्य, आहूत अनाहूत, एक तरफा दो तरफा, इच्छा अनिच्छा, इच्छित अनिच्छित या फिर अनचाहा, इच्छुक अनिच्छुक, इज्जत का बेइज्जती, इष्ट का अनिष्ट, इहलोक परलोक, इप्सित अनिप्सित, ईमानदार का विलोम बेईमान, ईमानदारी का बेईमानी, ईश्वरवादी का अनिश्वरवादी, उक्त का अनुक्त, उग्र, उग्र मतलब बहुत ही कठोर, सौम्य मतलब कोमल, उचित का अनुचित, उच्च का अनुच्च या फिर निम्न या नीचा, उच्चरित का अनुच्चरित, उच्छिष्ट का अनुच्छिष्ट, उच्छ्वास का निःश्वास, उज्ज्वल का धूमिल, उज्ज्वल का धूमिल, उठना बैठना। देखिए उज्ज्वल का क्या होगा? विलोम धूमिल होगा। उठाना तो गिराना या बैठाना, उतार उतरना का क्या हो जाएगा? चढ़ना, उतार का चढ़ाव, उत्कर्ष का अपकर्ष, उत्कृष्ट का निकृष्ट, उत्कृष्टता का निकृष्टता, उत्तम का अनुत्तम या फिर अधम, उत्तम का अनुत्तम या फिर अधम, उत्तरदायित्व का अनुत्तरदायित्व, उत्तरायण का दक्षिणायन, उत्तरित का अनुत्तरित, उत्तरी का दक्षिणी, उत्तीर्ण का अनुत्तीर्ण, उत्तेजन प्रशमन। ये इंपॉर्टेंट है, उत्तेजन, उत्तेजन एक्साइटमेंट जो होती है, और प्रशमन, इसका हो जाएगा प्रशमन। उत्तेजित का अनुत्तेजित या फिर शांत। ठीक है, चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं फिर उत्थान का पतन, उत्पन्न का अनुत्पन्न या मृत, उत्पादक का अनुत्पादक, उत्साह का अनुत्साह, उत्साही का अनुत्साही, उत्सुक का अनुत्सुक, उत्सुकता अनुत्सुकता, उदय का अनुदग्र। ठीक है, उदग्र लिखा हुआ है, उदग्र तो अनुदग्र। ओके, नेक्स्ट देखिए उदय का अस्त, उदयाचल का अस्ताचल, उदय होना और अस्त होना तो वही उदयाचल अस्ताचल। उदात्त का अनुदात्त, उदार का अनुदार या फिर कृपण, उदारता का अनुदारता या फिर कृपणता, उदासीन का आसक्त, उदासीन मतलब बहुत ही न्यूट्रल तो आसक्त मतलब बिल्कुल मोहित होना। उदित का अस्त, उदय कोई चीज़ हो गया फिर वो अस्त हो गया, वही सूर्य की बात की जाए अगर तो उदित फिर अस्त। उद्धत, उद्धत मतलब होता है देखिए बहुत ही ज़्यादा मतलब कठोर टाइप में, बट उसका जो विलोम हो जाएगा सौम्य हो जाएगा और विनीत हो जाएगा। उद्धृत का हो जाएगा अनुद्धृत, उद्भव का अवसान, उद्भूत का अनुद्भूत, उद्यत का अनुद्यत, उद्यम का आलस्य, उद्यमी का आलसी निरुद्यम, उद्योगी का हो जाएगा अनुद्योगी, उद्विग्न का हो जाएगा अनुद्विग्न या फिर निरुद्विग्न, उद्वेग का निरुद्वेग, उधार का नगद, उन्नत का उन्नत का अनुन्नत अवनत, उन्नति का अवनति या फिर गिरावट, उन्मत्त का हो जाएगा अनुन्मत्त, उन्मुख का विमुख, उन्मूलन का रोपण, इंपॉर्टेंट है उन्मूलन का रोपण ये पूछा जाता है। उपकार का अपकार, उपकारक का अनुपकारक, उपगत का अनुपगत, उपजाऊ का अनुपजाऊ, उपमित का अनुपमित, उपमित का अनुपमित, उपयुक्त का अनुपयुक्त। नेक्स्ट देखिए उपमेय का अनुपमेय, उपमेय का अनुपमेय, उपयुक्त का अनुपयुक्त, उपयुक्तता का अनुपयुक्तता, उपयोग अनुपयोग, दुरुपयोग और दुष्प्रयोग। उपयोग का विलोम अनुपयोग, दुरुपयोग या दुष्प्रयोग हो सकता है। उपयोगी का अनुपयोगी या फिर निरुपयोगी, ऊपरी का अधः, ऊपरी लिखित का हो जाएगा निम्नलिखित या अधोलिखित, उपलब्ध का अनुपलब्ध, उपलब्धि का अनुपलब्धि, उपस्थित का अनुपस्थित, उपस्थिति का अनुपस्थिति, उपादेय का अनुपादेय, उपार्जित का अनुपार्जित, ओके, उल्लंघन का अनुल्लंघन, उल्लास का विषाद, उल्लास मतलब हर्ष या खुशी, विषाद मतलब दुख। ऊंच का नीच, ऊंचा का नीचा, ऊपर का नीचे, रिजु, रिजु मतलब बिल्कुल सीधा, जैसे रिजु कोण होता है ना 180 डिग्री का सीधा, तो वक्र मतलब होता है टेढ़ा। ऋणग्रस्त का हो जाएगा ऋण मुक्त, रित का हो जाएगा अनृत, एक का अनेक, स्वतंत्र का बहुतंत्र, एकता का अनेकता, एकत्र का विकीर्ण। ये पूछा जाता है एकत्र का क्या होता है, विकीर्ण मतलब बिखराव, एकत्र मतलब इकट्ठा, विकीर्ण मतलब बिखराव। एक पक्षी का बहुपक्षी, एकाग्रचित्त का अन्य मनस्क या दुचित्ता मतलब कहीं और मन लगा हुआ, और एकाग्रचित्त का हो जाएगा एक जगह मन लगा हुआ, ठीक है। एकार्थक का हो जाएगा अनेकार्थक, एकेश्वरवाद तो बहुदेववाद, एड़ी का हो जाएगा चोटी, एड़ी का मतलब नीचे जो हमारी एड़ी होती है हिल, चोटी मतलब ऊपर बिल्कुल सिर पे।
ऐक्य का हो जाएगा अनैक्य, ऐच्छिक का अनैच्छिक, ऐतिहासिक का अनैतिहासिक, ऐश्वर्य का अनैश्वर्य, ऐहिक का पारलौकिक। ऐहिक मतलब इस लोक का, पारलौकिक मतलब उस लोक का, मतलब ऊपर। औचित्य का हो जाएगा अनौचित्य, औपचारिक का हो जाएगा अनौपचारिक। ठीक, हम यहाँ बात कर लेते हैं औपचारिकता का अनौपचारिकता, कंजूस का शाह खर्च या फिर मुक्त हस्त या उदार, कंपित का अकंपित, कच्चा का पका या पक्का, कटु का प्रिय या फिर मधु, कठिन का विलोम सरल, कठोर का मृदु और कोमल, कड़ुआ का मीठा, कथनीय का अकथनीय, कथित अकथित, कथ्य अकथ्य, कनिष्ठ मतलब छोटा, ज्येष्ठ मतलब बड़ा। जैसे कनिष्ठिका उंगली कहते हैं ना, कानी उंगली को, तो वही कनिष्ठ, फिर उसका बड़ा हो जाएगा ज्येष्ठ। कपटी का हो जाएगा निष्कपट या निश्चल, कपूत का हो जाएगा सपूत, कभी कभी का हो जाएगा सदा या फिर हमेशा, कम का हो जाएगा ज़्यादा या अधिक, कमज़ोर का हो जाएगा तगड़ा, कमी का बहुतायत, करुण का हो जाएगा निष्ठुर, कर्कश का हो जाएगा मधुर, कर्ता का हो जाएगा अकर्ता, ठीक है, कर्ता का विलोम अकर्ता, कर्म का हो जाएगा अकर्म, का हो जाएगा अकर्मण्य, कलंकित निष्कलंक, कलंकी का हो जाएगा निष्कलंकी, ठीक है, कल्पनातीत, कल्पनातीत का हो जाएगा कल्पनीय, और कल्पनीय का हो जाएगा अकल्पनीय या फिर कल्पनातीत, मतलब कल्पना से परे, कल्पनातीत मतलब कल्पना से परे। कल्पित का हो जाएगा अकल्पित, यथार्थ अयथार्थ, ठीक है। तो कल्पित मतलब कल्पना किया हुआ और यथार्थ मतलब होता है जो वास्तविक रूप से होता है, बिल्कुल जिसमें सच, सत्यता हो, ठीक है, अकल्पित। कसा का हो जाएगा ढीला, कोई चीज कसा है तो ढीला। कसूरवार का बेकसूर, कहा अनकहा, कहीं कहीं सब जगह या सर्वत्र, इसका हो जाएगा कहीं कहीं का सब जगह या सर्वत्र। काज का हो जाएगा अकाज, काट्य का हो जाएगा अकाट्य, काबिल का हो जाएगा नाकाबिल, कामयाब का हो जाएगा नाकामयाब, कामयाबी का हो जाएगा नाकामयाबी, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, कामी का अकाम या निष्काम, काल का हो जाएगा अकाल, काला का गोरा, किस किस्मतवर तो ये बदकिस्मत, कहते हैं ना कि मेरी किस्मत बहुत अच्छी है, तो कुछ लोग कहते हैं कि नहीं वो बहुत ही ज़्यादा बदकिस्मत है।
कीर्ति का अपकीर्ति, कीर्ति मतलब होता है यश, सम्मान, फेमस कोई हो तो। कीर्तिकर का हो जाएगा अकीर्तिकर, कुंठित का हो जाएगा अकुंठित, तीखा और धारदार, कुटिल का हो जाएगा सरल, कुपरिणाम का सुपरिणाम, कुप्रथा का सुप्रथा, कुफल का सुफल, कुमारी का क्या हो जाएगा विवाहिता, कुरूप का सुरूप, कुलीन का अकुलीन, कुव्यवस्था का हो जाएगा सुव्यवस्था, कुशल का हो जाएगा अकुशल, कुशलता का हो जाएगा अकुशलता, कृत का अकृत, कृतकार्य का हो जाएगा अकृतकार्य या फिर विफल मनोरथ, कृतज्ञ का हो जाएगा अकृतज्ञ या फिर कृतज्ञ, कृतज्ञता का हो जाएगा अकृतज्ञता, कृत्रिम का हो जाएगा अकृत्रिम या प्राकृत, कृत्रिमता का हो जाएगा अकृत्रिमता मतलब जो आर्टिफिशियल न हो, अकृत्रिमता। कृपण का हो जाएगा दाता, कृपाण मतलब, कृपण मतलब होता है बहुत ही ज़्यादा कंजूस, दाता मतलब होता है दानी। कृपा का हो जाएगा अकृपा, अवकृपा, कृष्ण का हो जाएगा शुक्ल या फिर श्वेत, कृष्ण का हो जाएगा अकृष्ट, के अंदर का हो जाएगा के बाहर, के नीचे का हो जाएगा के ऊपर, कोप का हो जाएगा, कोप मतलब बहुत ही, जैसे रामायण वगैरह आपने देखा होगा तो उसमें बोलते हैं कि ऋषि मुनियों की कोप दृष्टि मतलब बुरी दृष्टि जिसमें कोई कृपा न हो, तो इसका क्या हो जाएगा विलोम, कोप का कृपा। कोमल का हो जाएगा कठोर, कोमलता का कठोरता, कोलाहल का शांति, क्रमिक का अक्रमिक, क्रय का विक्रय, क्रूर का अक्रूर। ठीक है, तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। चलिए हम फिर नेक्स्ट देखते हैं। क्षणिक का हो जाएगा शाश्वत, छत का हो जाएगा अक्षत, क्षम का हो जाएगा अक्षम, क्षम्य का हो जाएगा अक्षम्य, क्षुड़ का हो जाएगा अच्छुड़, क्षुद्र का हो जाएगा विशाल महान, क्षुब्ध का हो जाएगा अक्षुब्ध या फिर शांत, खंड खंड का हो जाएगा अखंडित, खंडन का हो जाएगा मंडन, खंडनीय का मंडनीय, खंडित का हो जाएगा अखंडित या अखंड, खरा का हो जाएगा खोटा, खरीद का बिक्री, खरीदना का बेचना, खाद्य का अखाद्य, खाली का भरा, खिलना का विलोम मुरझाना, खिला का मुरझाया, खुला का बंद या फिर अवरुद्ध। ठीक है, खुला है कोई चीज़ तो उसका विलोम बंद या अवरुद्ध। खुशकिस्मत का बदकिस्मत, खुश मिजाज का बदमिजाज, खुशी का गम या गमी, खुशी खुशी तो खुशी खुशी मन से या फिर बेमन मन से, ऐसे कहते हैं ना बेमन से कर रहे हैं मतलब खुशी खुशी नहीं कर रहे हैं, तो ये इसका विलोम हो जाएगा। खूबसूरत का बदसूरत, खेद का प्रसन्नता, गंभीर का अगंभीर या छिछला, गगन का धरा या पृथ्वी, गगन मतलब आसमान, धरा मतलब पृथ्वी।
गणतंत्र का हो जाएगा राजतंत्र, गणनीय का हो जाएगा अगणनीय या फिर अगण्य, जिसकी गणना न की जा सके। और गण्य मतलब होता है जो जिसकी गणना की जा सके। <clears throat> तो गण्य का हो जाएगा विलोम अगण्य या फिर नगण्य। गत का हो जाएगा आगत, गमन का हो जाएगा मतलब गमन मतलब जाना, आगमन मतलब आना। गरल, गरल मतलब होता है जहर, सुधा मतलब होता है अमृत। गरल का सुधा, गर्म का ठंडा, गलत का सही, गहरा का छिछला, गिराना का उठाना। नेक्स्ट, गीला का सूखा, गुड़ का अवगुण या दोष, गुणी का निर्गुणी, गुनाहगार का बेगुनाह, गुप्त का प्रकट, गुमसुम का बातुनी या बड़बड़िया, गुरु का हल्का या लघु, गूढ़ का अगूढ़, गृहस्थ का संन्यासी, गेय का अगेय, गौण का मुख्य, गौरव का विलोम लाघव, ग्रस्त का मुक्त, ग्रहण का हो जाएगा त्याग परित्याग, ग्राम का हो जाएगा नगर, ग्रामीण का हो जाएगा नागर या शहरी। <clears throat> ध्यान रखिएगा, नगर में रहने वालों को नागर कहते हैं या फिर शहरी कहते हैं। ग्राम्य का हो जाएगा नागर या वन्य, ग्राह्य का हो जाएगा अग्राह्य या फिर त्याज्य। ग्राह्य मतलब ग्रहण करने योग्य, त्याज्य मतलब त्यागने योग्य। घटती का हो जाएगा बढ़ती, घटना का हो जाएगा बढ़ना, घटित का अघटित, घरेलू का हो जाएगा बाहरी या फिर जंगली, घात का हो जाएगा प्रतिघात, घृणा का हो जाएगा प्रेम, घोषित का अघोषित, चंचल का अचंचल या फिर स्थिर, चढ़ना का हो जाएगा उतरना या गिरना, चतुर का हो जाएगा मूर्ख, चपल का हो जाएगा अचपल, चर का हो जाएगा अचर, चरित्रवान का हो जाएगा चरित्रहीन, चल का हो जाएगा अचल, चालाक का हो जाएगा सीधा या भोला, चाहा का हो जाएगा अनचाहा, चिंतनीय का हो जाएगा अचिंतनीय, चिंतित का हो जाएगा अचिंतित, चिंत्य का हो जाएगा अचिंत्य। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, चिकित्स्य का हो जाएगा अचिकित्स्य, निरंतन का हो जाएगा चिरंतन का मतलब चीरकाल तक चलता हुआ, तो उसका हो जाएगा नश्वर, चिरंतर नश्वर। तो ये आपको ध्यान में रखना है, इंपॉर्टेंट है। चीरस्थायी का हो जाएगा अल्पस्थायी, चुस्त का हो जाएगा ढील, ढीला या फिर लचर, चेतन का हो जाएगा अचेतन या जड़, चैन का बेचैनी, चोर का साह, चोरी छिपे डंके की चोट पर, छली या निश्चल, छली का हो जाएगा निश्चल, छाह का हो जाएगा धूप, छिछला का गहरा, छुटकारा का बंधन, छूत का अछूत, छेद्य का अछेद्य, छोटा का बड़ा या लंबा, जंगम का हो जाएगा अस्थावर, जटिल का सरल, जंगली का घरेलू या पालतू, जड़ का चेतन, जड़ता का चेतनता या चैतन्य, जड़ता मतलब होती है बिल्कुल मूर्ख बुद्धि, तो उसका हो जाएगा चेतनता या चैतन्य मतलब जिसको जो थोड़ा अवेयर हो। जन्म का हो जाएगा मृत्यु, जय का पराजय, जरूरी का गैर जरूरी, थल का जल या जल का थल, जल्दी या जल्द का देर, जल्दी जल्दी का हो जाएगा धीरे धीरे, जवानी का बुढ़ापा, जागना का सोना, जातीय का विजातीय, जानकार का अनजान, जागरण का सुषुप्ति या फिर निद्रा। जाति का हो जाएगा विजाति, जानदार मतलब इसमें बहुत जान है और कोई कहते बेजान, तो जानदार का बेजान, जाना पहचाना का अजनबी, जारज, जारज का हो जाएगा औरस, ये ध्यान रखिएगा, जारज का औरस। जालिम का रहमदिल, जितेंद्रिय, जितेंद्रिय मतलब जिसने अपनी इंद्रियों पर विजय प्राप्त कर ली हो तो उसका हो जाएगा अजितेंद्रिय। जीत का हो जाएगा हार, जीर्ण का अजीर्ण, जीवन का मरण, जीवित का मृत, जुड़ा का बिछुड़ा या अलहदा, जेय का अजेय, जोरदार का हल्का, ज्ञात का अज्ञात, ज्ञान अज्ञान या भ्रम, ज्ञानी का हो जाएगा मूढ़ अज्ञानी, ज्ञेय का हो जाएगा अज्ञेय, ज्येष्ठ का कनिष्ठ, ज्योति का हो जाएगा तम, तम मतलब होता है अंधकार, ज्योति मतलब प्रकाश। ज्वार का हो जाएगा भाटा, ठंडा का हो जाएगा गर्म, ठोस का हो जाएगा पोला, खोखला, तरल, ठोस का हो जाएगा पोला, खोखला या तरल। तंदुरुस्त का हो जाएगा कमजोर, तकलीफ का आराम, तद्वत का हो जाएगा अतद्वत, तप्त का शीतल, तम का प्रकाश, तर का शुष्क, तरल का ठोस, तरुण का वृद्ध, तर्क का वितर्क, तर्कपूर्ण का हो जाएगा कुतर्कपूर्ण, तर्कपूर्ण तो हो जाएगा इसका कुतर्कपूर्ण, तर्क संगत का हो जाएगा अतर्क संगत, ताजा का हो जाएगा बासी, ताप का हो जाएगा शीत, तामसिक का हो जाएगा सात्विक, तारीफ का हो जाएगा बुराई, तालीम याफ्ता, तालीम याफ्ता मतलब जिसने अच्छे से पढ़ाई लिखाई करी हो, ये उर्दू का शब्द है तालीम याफ्ता, तो इसका जो विलोम शब्द हो जाएगा होता है जाहिल, जैसे गंवार कहते हैं ना जिसको, जाहिल गंवार, वही, लेकिन जिसने अच्छे से पढ़ाई लिखाई करी हो तो उसको हम कहते हैं तालीम याफ्ता। तिक्त का हो जाएगा मधुर, तिक्त मतलब होता है कटु, कड़वा, उसका हो जाएगा विलोम मधुर। तिमिर का हो जाएगा प्रकाश, तीव्र का हो जाएगा मंद, तुकांत का अतुकांत, तुच्छ का महान। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तुल्य का हो जाएगा अतुल्य, तृप्त का हो जाएगा अतृप्त, तृप्ति का हो जाएगा अतृप्ति, तेज का क्या होगा हल्का या फिर मंद, त्याज्य का क्या होगा अत्याज्य, त्रुटिपूर्ण का हो जाएगा त्रुटिहीन, थोक का हो जाएगा फुटकर, थोक में कोई सामान लेते हैं तो इसका हो जाएगा फुटकर।
थोड़ा का बहुत अधिक, दंड का विलोम पुरस्कार, दक्ष का अदक्ष, दक्षता का अदक्षता, दक्षिण का देखिए जो दक्षिण दिशा होती है उसका जो विलोम शब्द होगा वो उत्तर या फिर वाम पक्ष होगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा, वाम मतलब होता है उत्तर। दब्बू का हो जाएगा दब्बू मतलब कि जो बिल्कुल दबा हुआ हो, बहुत डरा हुआ, उसका हो जाएगा विलोम दबंग। दमनीय का अदमनीय, दयालु का निर्दय, दरिद्र का धनाढ्य या फिर धनी, दर्शनीय का अदर्शनीय, दलित का हो जाएगा अदलित, दागी का बेदाग, दाह्य का अदाह्य, दिन का रात, दिनांकित का अदिनांकित, दिलेर का कायर, दिलेर मतलब बहुत ज़्यादा निर्भीक जो हो उसका अर्थ हो जाएगा बिल्कुल निर्भीक और इसका विलोम हो जाएगा कायर मतलब डरपोक। दिवा का हो जाएगा रात्रि, दीर्घकाय का कृशकाय, दीर्घायु जो हो उसका हो जाएगा अल्पायु, दुआ का बद्दुआ, दुख का सुख, दुखद का सुखद, दुखदायक का सुखदायक, दुखमय का हो जाएगा सुखमय, दुराचार का हो जाएगा सदाचार, दुराचारी का हो जाएगा सदाचारी, दुरुस्त का हो जाएगा गलत, कोई चीज़ अगर दुरुस्त है तो इसका विलोम हो जाएगा गलत है। दुर्गति का हो जाएगा सुगति, दुर्जन का सज्जन, दुर्बल का सबल। नेक्स्ट देखिए, दुर्लभ का हो जाएगा सुलभ, दुष्कर का सुकर, दुष्ट का सज्जन, दुष्परिणाम सुपरिणाम। दूर का हो जाएगा निकट या पास, दूरदर्शिता का हो जाएगा अदूरदर्शिता, दूरदर्शी का हो जाएगा अदूरदर्शी, दूषित का अदूषित या फिर स्वच्छ, दृढ़ का अदृढ़, देखा अनदेखा, देनदार का हो जाएगा लेनदार, देय का अदेय, देव का दानव, देश का विदेश, देशभक्त का देशद्रोही, देही का अदेह या फिर विदेह, दोष का हो जाएगा गुण, दोषी का निर्दोष, द्रुत का हो जाएगा मंथर, द्रुत मतलब बहुत तेज तीव्र गति से, मंथर मतलब धीमी गति से। द्वेष का हो जाएगा सद्भावना, द्वेषी का अद्वेषी, द्वैत का हो जाएगा अद्वैत, धनी का निर्धन, धर्म का अधर्म, धर्मी का अधर्मी, धार्मिक अधार्मिक, धीर का हो जाएगा अधीर, जो कोई धीर है तो बहुत ही व्याकुल हो जाता है मतलब अधीर है, उसका विलोम। धीरज का उतावले, कोई अगर धैर्य धारण करे बट कोई उतावला हो तो इसका ये अगेंस्ट हो जाएगा मतलब विलोम। धीरता का अधीरता, धूप का हो जाएगा छां, धृष्ट का हो जाएगा विनम्र, धैर्य का अधैर्य, ध्वंस का निर्माण, नकद का उधार, नकारात्मक का हो जाएगा सकारात्मक, नगर का हो जाएगा ग्राम, नफा, नफा मतलब होता है फायदा, <clears throat> सॉरी, नफा का मतलब होता है फायदा और इसका जो विलोम होगा वो हो जाएगा नुकसान।
अब यहाँ बात कर लेते हैं नेक्स्ट। नम्य का हो जाएगा अनम्य, नम्र का हो जाएगा अनम्र, नया का पुराना, नरक का स्वर्ग, नराधम का नरपुंगव, ये ध्यान रखिएगा, नराधम का नरपुंगव। नर्म का हो जाएगा सख्त, कड़ा या कठोर, नवीन का प्राचीन, नवीनता का प्राचीनता, नश्वर का अनश्वर या फिर शाश्वत, मतलब हमेशा रहने वाला, शाश्वत। नसीबवर का हो जाएगा बदनसीब, नागरिक का ग्रामीण, नामवर का बदनाम। देखिए नागरिक का हो जाएगा ग्रामीण, नामवर अगर कोई नाम वाला व्यक्ति हो तो उसका विलोम हो जाएगा बदनाम। नामी का हो जाएगा बदनाम, निंदनीय का अनिंदनीय, प्रशंसनीय और अभिनंदनीय। निंदा का हो जाएगा प्रशंसा या फिर स्तुति, निंदे का हो जाएगा श्लाघ्य, ध्यान रखिएगा निंदे का हो जाएगा श्लाघ्य, निकट का हो जाएगा दूर, निडर का डरपोक, नित्य का अनित्य, निपुण का अनिपुण, निमंत्रित का अनिमंत्रित, नियंत्रित का हो जाएगा अनियंत्रित, नियत का हो जाएगा अनियत, नियमित का हो जाएगा अनियमित, नियामक का हो जाएगा अनियामक, निरक्षर का हो जाएगा साक्षर, निरर्थक का हो जाएगा सार्थक, निराकार का हो जाएगा साकार, निराधार का साधार, निरामिष का सामिष, जो मांसाहारी होते हैं और जो मांसाहारी नहीं होते हैं वही निरामिष सामिष होते हैं, ठीक है। निराश का हो जाएगा आशावान, निरुद्ध का अनिरुद्ध, निर्गुण का सगुण, निर्जल का सजल, निर्जीव का सजीव, निर्णय का अनिर्णय, निर्णीत का अनिर्णीत। नेक्स्ट देखिए, निरर्थक का हो जाएगा सार्थक, निर्दय का सदय या फिर दयालु, निर्दिष्ट का अनिर्दिष्ट, निर्दोष का सदोष, निर्धनता का धनाढ्यता, निर्धारित का अनिर्धारित, निर्बल का सबल, निर्भीक भयभीत, निर्भीक का हो जाएगा भयभीत, निर्मल का मलिन, निर्माण का विनाश या फिर ध्वंस, निर्लज्ज का हो जाएगा सलज्ज, निर्वचनीय का हो जाएगा अनिर्वचनीय, निर्वाच्य का हो जाएगा अनिर्वाच्य, निश्चय का हो जाएगा अनिश्चय, निश्चित का हो जाएगा अनिश्चित, निषिद्ध, देखिए ये इंपॉर्टेंट है, निषिद्ध, निषिद्ध का हो जाएगा विहित, निषिद्ध वाला आपको ध्यान में रखना है, निषिद्ध का हो जाएगा विहित, निष्काम का हो जाएगा सकाम, निष्क्रिय का सक्रिय, निष्ठा का अनिष्ठा, नीचे का ऊपर, नीति का अनीति, नीरस का सरस, नीरुजता, नीरुजता का हो जाएगा रुग्णता, रुग्णता मतलब होता है कोई बीमारी या रोग लगना, ठीक है। नूतन का हो जाएगा पुरातन, नेक का हो जाएगा बद, नेकनामी का हो जाएगा बदनामी, वही देखिए नेक का बद तो वही नेकनामी मतलब बदनामी, इसका विलोम हो जाएगा। नेकी का बदी, नैसर्गिक का अनैसर्गिक और कृत्रिम।
न्याय का हो जाएगा अन्याय, न्याय का हो जाएगा अन्याय, न्यायपूर्ण का हो जाएगा अन्यायपूर्ण, न्यायी का हो जाएगा अन्यायी, न्यून का अधिक, न्यूनतम का हो जाएगा अधिकतम, पंडित का मूर्ख, पकड़ना का छोड़ना, पका का अधपका या कच्चा, पक्का का हो जाएगा कच्चा। ठीक है, नेक्स्ट, पक्व का हो जाएगा अपक्व, पक्ष का हो जाएगा विपक्ष, पक्षधर का हो जाएगा विपक्षी, पक्षपात का हो जाएगा तटस्थता या फिर निष्पक्षता, पक्षपाती का हो जाएगा तटस्थ या फिर निष्पक्ष, पटु का हो जाएगा अपटु, पठित का अपठित, पढ़ा लिखा का हो जाएगा अनपढ़, बेपढ़ा या अंगूठा छाप। ये सब विलोम है। पतन का उत्थान, ये इंपॉर्टेंट है, पतन का उत्थान, ओके, उत्थान का पतन या पतन का उत्थान। पदस्थ का हो जाएगा अपदस्थ या फिर पदच्युत, पदस्थ मतलब पद पर बैठा हुआ, अपदस्थ मतलब उसको पद से हटा दिया गया। पद्य का हो जाएगा गद्य, परकीय का हो जाएगा स्वकीय, परतंत्र का हो जाएगा स्वतंत्र, परमार्थ का स्वार्थ, पराजय का विलोम विजय, पराजित का विलोम अपराजित, पराजय का अपराजेय, परार्थ का हो जाएगा स्वार्थ, परिग्रही का हो जाएगा विलोम अपरिग्रही, परिचित का विलोम अपरिचित या अनजाना, परिच्छिन्न का विलोम अपरिच्छिन्न, परिणत का हो जाएगा अपरिणत, परिणीत का विलोम अपरिणीत, परिपक्व का विलोम अपरिपक्व, परिपुष्ट का विलोम अपरिपुष्ट, परिमार्जित का विलोम अपरिमार्जित, परिमित का विलोम अपरिमित, परिवर्तनीय का विलोम अपरिवर्तनीय, परिवर्तित का विलोम अपरिवर्तित, परिश्रम का विलोम विश्राम, परिश्रमी का विलोम आलसी, परिष्कृत का विलोम अपरिष्कृत, परिसीमित का विलोम अपरिसीमित, परिहार्य का विलोम अपरिहार्य, परीक्षित का विलोम अपरीक्षित, परुष का देखिए कठोर होता है, परुष मतलब होता है कठोर, और परुष का जो विलोम होगा वो होगा कोमल या फिर अपरुष, परोक्ष का विलोम अपरोक्ष या फिर प्रत्यक्ष। पर्याप्त का हो जाएगा अपर्याप्त, पवित्र का हो जाएगा अपवित्र या दूषित, पसंद का नापसंद या नापसंदगी, पहला का हो जाएगा पिछला या बाद वाला, पहले का हो जाएगा पीछे या बाद के। पाक का विलोम नापाक, पाक मतलब होता है पवित्र, नापाक मतलब अपवित्र। पाच्य का हो जाएगा अपाच्य, पाठ्य का हो जाएगा अपाठ्य, पात्र का अपात्र, पाना खोना, पाप पुण्य, पापी का हो जाएगा विलोम निष्पाप, पुण्यवान और पुण्यशील।
पारदर्शी का हो जाएगा अपारदर्शी, पार्थिव का हो जाएगा अपार्थिव, पाश्चात्य का हो जाएगा पूर्वीय या फिर पौरस्त्य। ध्यान रखिएगा ये इंपॉर्टेंट है पाश्चात्य वाला, ठीक है। पाश्चात्य मतलब बाद में, पूर्वी मतलब पूर्व का या पौरस्त्य मतलब पूर्व का। पास का हो जाएगा दूर, पुण्यवान का हो जाएगा पापी, पुरस्कार का हो जाएगा दंड, पुरस्कृत का हो जाएगा दंडित, पुरस्कृत का दंडित, पुष्ट का हो जाएगा अपुष्ट या फिर क्षीण, पुष्टि का हो जाएगा अपुष्टि, पूत का अपूत या कपूत, ठीक है। पूरा का हो जाएगा पूरा, मतलब पूरा कोई चीज हो गया है फिर अधूरा, उसका विलोम। पूरित का हो जाएगा अपूरित, पूर्ण का हो जाएगा अपूर्ण या फिर खाली रिक्त, पूर्णता का हो जाएगा अपूर्णता, पूर्णकालिक का हो जाएगा अपूर्णकालिक, पूर्व का हो जाएगा अपर या फिर पश्चिम या पश्च, पूर्ववर्ती का हो जाएगा परवर्ती या उत्तरवर्ती, पूर्वकालीन का हो जाएगा उत्तरकालीन, पृथक का हो जाएगा संयुक्त, पृथक्करणीय का हो जाएगा अपृथक्करणीय, पेय का हो जाएगा अपेय, पोषित का हो जाएगा अपोषित, पौरुषेय का हो जाएगा अपौरुषेय, प्रकट का हो जाएगा अप्रकट या फिर गुप्त या प्रच्छन्न। प्रच्छन्न मतलब होता है छिपा हुआ, ठीक है। तो प्रकट मतलब होता है सामने और प्रच्छन्न इसका विलोम हो जाएगा इस वजह से। प्रकाशित का हो जाएगा अप्रकाशित। अभी हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट, प्रकृत का हो जाएगा अप्रकृत, प्रकृतिस्थ, तो ये हो जाएगा इसका विलोम अप्रकृतिस्थ। प्रखर मतलब तेज, मंद मतलब धीमे। प्रगति का विनाश, प्रगतिशील का अप्रगतिशील या दकियानूस या रूढ़िवादी। प्रगल्भ का हो जाएगा अप्रगल्भ, प्रचलित का अप्रचलित, प्रचारित का अप्रचारित, प्रचुर का अप्रचुर, प्रच्छन्न का अप्रच्छन्न या फिर प्रकट या प्रत्यक्ष। प्रतिपन्न का हो जाएगा अप्रतिपन्न, प्रतिबद्ध का हो जाएगा अप्रतिबद्ध, प्रतिम का हो जाएगा अप्रतिम, प्रतिष्ठा का हो जाएगा अप्रतिष्ठा, प्रतिष्ठित का हो जाएगा अप्रतिष्ठित, प्रत्यक्ष का हो जाएगा अप्रत्यक्ष या फिर प्रच्छन्न या गुप्त या अपरोक्ष। प्रत्याशित का हो जाएगा अप्रत्याशित, प्रथम का हो जाएगा अंतिम, प्रधान का गौण, प्रभावित का अप्रभावित, प्रभावी का हो जाएगा अप्रभावी या निष्प्रभावी या प्रभाव शून्य, प्रमाणित का हो जाएगा अप्रमाणित, प्रमुख का गौण, प्रयुक्त का अप्रयुक्त, प्रयोग का अप्रयोग, प्रलय का सृष्टि, प्रवर का अवर, प्रवृत्त का हो जाएगा अप्रवृत्त, प्रवृत्ति निवृत्ति, प्रवेश निकास, प्रशंसक निंदक, प्रशंसनीय का हो जाएगा अप्रशंसनीय निंदनीय, प्रशंसा का हो जाएगा निंदा और भर्त्सना, ठीक है। और प्रशंसित का विलोम निंदित, प्रशस्त का हो जाएगा विलोम अप्रशस्त, प्रशिक्षित का विलोम हो जाएगा अप्रशिक्षित।
प्रश्न का हो जाएगा विलोम उत्तर, प्रसन्न का हो जाएगा विलोम अप्रसन्न, खिन्न या दुखी। प्रसन्नता का विलोम हो जाएगा अप्रसन्नता, खेद या दुख। प्रसम का हो जाएगा अप्रसम, प्रसार का संकोच, प्रसिद्ध का अप्रसिद्ध, प्रस्तुत का अप्रस्तुत हो जाएगा, प्रस्तुति का अप्रस्तुति, प्राकृत का विलोम अप्राकृत, प्राकृतिक का विलोम अप्राकृतिक या फिर कृत्रिम, प्राचीन का विलोम अर्वाचीन या फिर नवीन, प्रातः का हो जाएगा सायं, प्राधिकृत का हो जाएगा अप्राधिकृत, प्राप्त का हो जाएगा अप्राप्त, प्राप्य का हो जाएगा अप्राप्य या फिर दुष्प्राप्य, प्रमाणिक का हो जाएगा विलोम अप्रमाणिक, प्रायः का हो जाएगा विलोम बहुधा और सदैव। प्रायः मतलब कभी कभी होता है और बहुधा सदैव मतलब ये तो हमेशा होता है, तो इस वजह से ये इसका विलोम शब्द हो गया। प्रारंभिक का हो जाएगा अंत्य, प्रासंगिक का हो जाएगा अप्रासंगिक या फिर बेतुका, प्रिय का हो जाएगा अप्रिय, प्रीति का हो जाएगा द्वेष, प्रीति मतलब ऐसे प्रेम भाव रखना, द्वेष मतलब द्वेष। प्रेम का हो जाएगा घृणा, प्रेम भाव का हो जाएगा दुर्भाव, प्रेरित का हो जाएगा अप्रेरित, प्रोत्साहित का हो जाएगा हतोत्साहित, प्रौढ़ का हो जाएगा अप्रौढ़, ठीक है, प्रौढ़ता का हो जाएगा अप्रौढ़ता, फलाहारी का अनाजी, फलित का अफलित, फायदा का नुकसान, फूल का कांटा, फूल का जो विलोम हो जाएगा वो हो जाएगा कांटा, ध्यान रखिएगा। फैलना का सिकुड़ना, बंधन का मुक्ति या मोक्ष, बड़बड़िया बहुत ज़्यादा बकवास करने वाला बड़बड़िया, तो उसका हो जाता है विलोम गुमसुम। बढ़ना का घटना, बढ़िया का घटिया और बद्ध का अबद्ध या फिर मुक्त। बध्य का अबध्य, बनना का मिटना, बिगड़ना या टूटना, बर्बर का सभ्य, ध्यान रखिएगा बर्बर का पूछते बर्बर का विलोम सभ्य होगा। बलवान का दुर्बल या बलहीन, उसके बाद बहिरंग का अंतरंग, बहुधा का यदा कदा, बाढ़ का सूखा, बाधक का अबाधक और बाधित का हो जाएगा अबाधित, बाध्य का अबाध्य, बार बार कभी कभी, बार बार का हो जाएगा कभी कभी, बाहर का अंदर या भीतर, बाह्य का आभ्यंतर, बीमार का चंगा तंदुरुस्त, बुद्धिमान का बुद्धिहीन या फिर निर्बुद्धि, बुरा भला, बुरा का हो जाएगा भला, बुराई का हो जाएगा भलाई या फिर अच्छाई, वृहत का हो जाएगा लघु, बेचना का हो जाएगा खरीदना, बेडौल का सुडौल, बेदम का दमदार, जिसमें कोई दम ना हो बेदम उसका हो जाएगा दमदार, दम वाला। बेमेल का हो जाएगा संगत, बेमेल मतलब बिना मेल का। बोधगम्य का हो जाएगा अबोधगम्य, गूढ़ और दुरूह। बोध्य का हो जाएगा अबोध्य, ब्याहा का हो जाएगा अनब्याहा या फिर कुंवारा। भंगुर का हो जाएगा अभंगुर, भंजनीय का हो जाएगा अभंजनीय, भक्त का हो जाएगा अभक्त, भक्ष्य का हो जाएगा अभक्ष्य।
भग्न का हो जाएगा अभग्न या फिर साबुत। भग्न मतलब टूटा हुआ ऐसे, लेकिन साबुत मतलब होता है बिल्कुल पूरा खड़ा, कोई भी टूटा हुआ भाग ना हो, अभग्न हो। भद्र का विलोम अभद्र, भद्रता का अभद्रता, भय का विलोम साहस, भयभीत का विलोम निर्भय या अभय या निडर, निर्भीक, भरा का खाली, छूछा और रिक्त, ये हो जाएगा भरा का विलोम, भला का बुरा और भलाई का बुराई, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए, भव्य का विलोम साधारण या फिर फूहड़, भाग्य का अभाग्य, भाग्यवान का अभागा या फिर बदकिस्मत, हतभाग्य। उसके बाद हो गया भारी का हल्का, भारी भरकम का हल्का फुल्का, भाव का अभाव या फिर कुभाव दुर्भाव, भावनीय का अभावनीय, भिन्न का अभिन्न, भीतर का बाहर, भीतरी का बाहरी, भूत का भविष्य, भूतपूर्व का अभूतपूर्व, भेद्य का मतलब जिसके अंदर भेदा जा सके उसका हो जाएगा विलोम अभेद्य या फिर दुर्भेद्य, भोगी का योगी, भोग्य का अभोग्य, भोज्य का अभोज्य, भौतिक का आध्यात्मिक, भ्रांत का निर्भ्रांत, मंगल का अमंगल, मंगलकारी का अमंगलकारी, मंद का द्रुत, मजेदार का बेमजा, मजेदार बेमजा, मत्त का अमत्त, मधुर का हो जाएगा अमधुर, कटु, कर्कश, तीक्ष्ण। मनुज का हो जाएगा दनुज, मनुज मतलब मानुष्य और दनुज मतलब दानव। मनुष्य मतलब हो जाएगा, मनुष्य का विलोम पशु भी हो जाएगा, ठीक है। मनुज अगर हो तब दनुज होगा, लेकिन मनुष्य हो तो पशु। मर्यादित का हो जाएगा अमर्यादित, मलिन का हो जाएगा निर्मल, मौसृण, ये ध्यान रखिएगा, मौसृण का हो जाएगा रुक्ष, ओके। महत का हो जाएगा लघु, महत्ता का हो जाएगा लघुता, महत्वपूर्ण का हो जाएगा अमहत्वपूर्ण, गौण, असार, तुच्छ। महात्मा का हो जाएगा दुरात्मा, महान का हो जाएगा तुच्छ, मान का अपमान, मानव का दानव, मानवता का हो जाएगा नृशंसता। ध्यान रखिएगा ये वाला भी, ओके। चलिए नेक्स्ट देखिए, मानवीय का अमानवीय, मानव का मान्य का अमान्य, मार्जित का अमार्जित, मितव्ययिता का अमितव्ययिता, मित्र का शत्रु, मिथ्या का सत्य, मिलन का विच्छेद या विछोह या फिर विरह, मिलना का बिछुड़ना, मिश्रित का अमिश्रित, मीठा का नमकीन या फीका, मुक्त का बधा या बद्ध, मुख का पृष्ठ, मुख्य का गौण, मुग्ध का अमुग्ध, मुनाफा का हो जाएगा घाटा या नुकसान, मुनासिब का नामुनासिब, मुमकिन अगर कोई चीज़ है तो नामुमकिन, मुलायम का हो जाएगा कठोर, कड़ा, सख्त, मुसीबत का हो जाएगा आराम, मूक का हो जाएगा वाचाल या फिर मुखर, मूढ़ का ज्ञानी, मूर्छित का सचेत या फिर सजग, मूर्त का हो जाएगा अमूर्त, मूल्यवान का हो जाएगा विलोम मूल्यहीन, मृत का विलोम जीवित, मेल का विलोम वैमनस्य या फिर अनबन, मैत्री का हो जाएगा विलोम अमैत्री, मोटा का पतला या महीन, मोहित का अमोहित, मौका का बेमौका, मौके का बेमौके, मौन का वाचाल, मौलिक का अमौलिक, यथार्थ का अयथार्थ, यथेष्ट का हो जाएगा कम, यश का अपयश, यशस्वी का अयशस्वी। ठीक है, यार ध्यान रखिएगा, यथेष्ट का हो जाएगा कम, यथेष्ट का विलोम कम। नेक्स्ट देखिए, याचक का हो जाएगा अयाचक, याचित का हो जाएगा अयाचित, युक्ति युक्त का हो जाएगा अयुक्तियुक्त, ध्यान रखिएगा। युद्ध का हो जाएगा शांति, युवा का वृद्ध, योग का वियोग, योगी का भोगी, योग्य का अयोग्य, योग्यता का अयोग्यता, यौगिक का अयौगिक, यौवन का हो जाएगा वार्धक्य, यौवन का वार्धक्य, रक्षक भक्षक, रक्षित अरक्षित हो जाएगा, रचना का ध्वंस हो जाएगा, रचना मतलब निर्माण या क्रिएशन, ध्वंस मतलब विनाश। रचित का हो जाएगा अरचित, रद्द का हो जाएगा बहाल, रसिक का अरसिक, रसीला का रसहीन या फिर नीरस, रहम दिल का बेरहम, राग का द्वेष या विराग, रागी का विरागी, राजतंत्र का जनतंत्र, राजा का हो जाएगा रंक, राजा मतलब राजा, रंक मतलब भिखारी। रात दिन, रात का हो जाएगा दिन, रिक्त का हो जाएगा पूर्ण या भरा, रुचि का अरुचि, रुचिकर का अरुचिकर, रुक्ष, रुक्ष का हो जाएगा बहुत ही कठोर तो उसका हो जाएगा मृदु। रूढ़िबद्ध का हो जाएगा रूढ़िमुक्त, रूपवान का हो जाएगा कुरूप, रोचक का अरोचक, रोना का हो जाएगा हंसना, रौद्र का अरौद्र, लंबा का हो जाएगा ठिगना या नाटा, लक्षित का हो जाएगा अलक्षित, लगातार का रुक रुक कर, लघु का गुरु या दीर्घ। ओके, नेक्स्ट देखिए, चमकीला सॉरी लचकीला, लचकीला का हो जाएगा कड़ा। जैसे कहते हैं ना कमर में लचक आ गई है, मतलब वो कड़ा नहीं था, स्ट्रेचेबल था, तो लचकीला का हो जाएगा विलोम कड़ा। लज्जावान का हो जाएगा निर्लज्ज, लभ्य का हो जाएगा अलभ्य, लापरवाह का सावधान, लाभ का हानि या क्षति, लाभदायक का हानिकारक, लाभप्रद का अलाभकर या हानिप्रद, लायक का नालायक, लिखित का अलिखित या मौखिक, लिप्त का अलिप्त या फिर निर्लिप्त, लुप्त का हो जाएगा व्यक्त, लुभावना का हो जाएगा घिनौना, लेना का हो जाएगा देना, लोकप्रिय का अलोकप्रिय, लोहित का हो जाएगा अलोहित, लौकिक का हो जाएगा अलौकिक, वक्र का हो जाएगा ऋजु या सरल, वचनबद्ध का हो जाएगा अवचनबद्ध, वफादार का हो जाएगा बेवफा, वयस्क का अवयस्क, अल्पवयस्क या फिर नाबालिग, वर का हो जाएगा वधु, वर्णनीय का अवर्णनीय या वर्णनातीत, वर्णा मतलब वर्णन से परे, इसको कहते हैं वर्णनातीत। वर्ण का हो जाएगा अवर्ण्य, वसंत का हो जाएगा पतझड़, वस्त्रधारी का हो जाएगा वस्त्रहीन या विवस्त्र या नंगा या दिगंबर, वांछनीय का हो जाएगा अवांछनीय, वांछित का हो जाएगा अवांछित, वाकिफ का ना वाकिफ, वाजिब का हो जाएगा गैर वाजिब या ना वाजिब, वादी का हो जाएगा प्रतिवादी, वास्तविक का हो जाएगा अवास्तविक, वास्तविकता का हो जाएगा अवास्तविकता, विकल का हो जाएगा अविकल, विकसित का हो जाएगा अविकसित या पिछड़ा, विकारी का हो जाएगा अविकारी, विकास का हो जाएगा विनाश या ह्रास, विकृत का हो जाएगा अविकृत, विक्षुब्ध का हो जाएगा अविक्षुब्ध, विख्यात का कुख्यात, विख्याति का कुख्याति, विचलित का हो जाएगा अविचलित, विचारवान का अविचारी, विचारवान का हो जाएगा अविचारी, विचारित का हो जाएगा अविचारित, विच्छिन्न का हो जाएगा अविच्छिन्न, विजय का पराजय, विजयी का पराजित या फिर परास्त, विज्ञ का हो जाएगा अविज्ञ। विज्ञ मतलब होता है कि जो बहुत ही ज़्यादा मतलब पढ़ा लिखा हो, ठीक है। अविज्ञ मतलब पढ़ा लिखा ना हो, विद्वान ना हो। देखिए विलोम शब्द के आगे जब अ लग जाए ना तो उसका मतलब होता है विलोम, मतलब विपरीत अर्थ होता है। जैसे विज्ञ मतलब पढ़ा लिखा, अविज्ञ मतलब जो कम पढ़ा लिखा हो, विद्वान न हो जो। विदग्ध का हो जाएगा अविदग्ध, विदित का अविदित, विद्यमान का अविद्यमान, विधवा का हो जाएगा सधवा, ध्यान रखिएगा। विधि का हो जाएगा निषेध, विधिक का हो जाएगा अविधिक, विधि सम्मत का हो जाएगा विधि विरुद्ध, विनम्र का हो जाएगा अविनम्र, विनय का अविनय, विनयी का अविनयी, विनश्वर का अविनश्वर, विनीत का हो जाएगा अविनीत या दुर्विनीत, विपत्ति का हो जाएगा संपत्ति, विपद का हो जाएगा सपद, विपन्न का हो जाएगा अविपन्न या फिर निरोग, विबुद्ध का हो जाएगा अविबुद्ध, विभक्त का हो जाएगा अविभक्त, विमुख का हो जाएगा उन्मुख या सम्मुख, वियोज्य का हो जाएगा अवियोज्य, विरल का हो जाएगा सुलभ या सर्वसुलभ, विराट का हो जाएगा क्षुद्र। ध्यान रखिएगा विराट मतलब बड़ा, क्षुद्र मतलब छोटा। विवाहित अविवाहित, विवेकी अविवेकी, विशाल का हो जाएगा लघु, विशिष्ट का हो जाएगा सामान्य या साधारण, विशुद्ध का हो जाएगा अविशुद्ध, विशेष का हो जाएगा सामान्य या फिर साधारण। ओके, नेक्स्ट देखिए, शम्य का हो जाएगा अशम्य, शयन का जागरण, शरीरी का अशरीर, शर्मदार का बेशर्म, शहरी का देहाती गवार। ओके, शांत का हो जाएगा अशांत या फिर उत्तेजित उद्विग्न, शांति का हो जाएगा अशांति, शानदार का हो जाएगा शर्मनाक, शाप का वरदान, शालीन का धृष्ट, शासक का शासित, शास्त्रीय का हो जाएगा अशास्त्रीय, शिक्षित का हो जाएगा अशिक्षित, शिष्ट का हो जाएगा अशिष्ट, शीतल का उष्ण, शीर्ष का तल, शुक्ल का कृष्ण, सूची, सूची मतलब होता है पवित्र, असूची मतलब अपवित्र, शुद्ध का हो जाएगा अशुद्ध, शुद्धता का अशुद्धता, शुभ का अशुभ, शुष्क का सरस, शूर का भीरु, शूरता भीरुता, इसका हो जाएगा श्रृंखलित का हो जाएगा विश्रृंखलित, शोक का हर्ष, शोधित का अशोधित, शोचनीय का अशोचनीय, शोषक का शोषित। ध्यान रखिएगा, शोषक का हो जाएगा शोषित। ओके, ये वाला इंपॉर्टेंट है। शोहरत का बदनामी, शौच का अशौच, श्यामा का गौरी, श्रद्धा का अश्रद्धा, श्रव्य का दृश्य, शांत का अशांत, श्री गणेश का इतिश्री, श्रुत का अश्रुत। नेक्स्ट देखिए, संभाषण का असंभाषण, संयत का असंयत, संयम का असंयम, संयमी का असंयमी या फिर व्यभिचारी, संयुक्त का असंयुक्त, संयोग का असंयोग, संलग्न का असंलग्न, संवादी का असंवादी, संवृत का असंवृत, संशय का असंशय, संशयी का निसंशयी, संशोधित का असंशोधित, संश्लेषण का विश्लेषण, संसारी का असंसारी, संस्कृत का असंस्कृत, संहत का असंहत, सकाम का निष्काम। ध्यान रखिएगा, ये पूछते हैं, सकाम का निष्काम, सकारण का अकारण, सकारात्मक का नकारात्मक, सक्रिय का अक्रिय या फिर निष्क्रिय, सक्रियता का अक्रियता या फिर निष्क्रियता, सक्षम का हो जाएगा अक्षम, सखा का शत्रु, सख्त का नरम, सगुण का निर्गुण, सच का झूठ, सचेत का अचेत, बेसुध, बेखबर, गाफिल। ठीक है, सचेष्ट का अचेष्ट, निश्चेष्ट, सच्चरित्र का हो जाएगा दुष्चरित्र, सच्चा का हो जाएगा झूठा, सजल का हो जाएगा निर्जल, सजीव का निर्जीव, सजीवता का निर्जीवता, सज्जन का हो जाएगा दुर्जन, शठ खल। ध्यान रखिएगा, शठ जो ये दिया हुआ है इसका मतलब होता है दुष्ट या खल मतलब भी दुष्ट। सटा का हटा, सतर्क का असतर्क, सतर्कता का असतर्कता। उसके बाद देखते हैं यहाँ समस्त का हो जाएगा असमस्त, सम्मान का हो जाएगा समान का असमान, समानता का असमानता, समाप्त का हो जाएगा असमाप्त या फिर व्यास।
समास का व्यास, समीप का दूर, समीपता का दूरी, समीपवर्ती का हो जाएगा दूरवर्ती, समीचीन का हो जाएगा असमीचीन, समीपस्थित तो दूरस्थित, समीप मतलब पास होता है, दूरस्थित मतलब दूर। समूल का हो जाएगा निर्मूल, समृद्धि का विनाश, सम्मत का असम्मत, सम्मति का असम्मति, सम्मान का हो जाएगा असम्मान या अपमान या अवमान, सम्मानित का हो जाएगा अपमानित या फिर उपेक्षित, सम्मुख का हो जाएगा विमुख, सरल का हो जाएगा कठिन या कुटिल वक्र, सरस का हो जाएगा नीरस या फिर शुष्क। ध्यान रखिएगा, सरस का मतलब नीरस या फिर शुष्क। सर्वत्र का विलोम कहीं कहीं, सलज्ज का विलोम निर्लज्ज, सवर्ण का असवर्ण, सवाल का हो जाएगा जवाब, सविकार का निर्विकार, सशंक का निशंक, सशक्त का हो जाएगा अशक्त, सशस्त्र का हो जाएगा निरस्त्र, सशुल्क का हो जाएगा निःशुल्क, ससीम का हो जाएगा असीम या निस्सीम, सस्ता का हो जाएगा महंगा, सहज का हो जाएगा कठिन, सहनीय का हो जाएगा असहनीय, सहमत का हो जाएगा असहमत, सहमति का असहमति, सहयोगी का प्रतियोगी और सहित का हो जाएगा रहित विहीन, सहिष्णु का असहिष्णु। नेक्स्ट देखिए, सुंदरता का हो जाएगा कुरूपता, सुकर का दुष्कर, सुकर्म का दुष्कर्म, सुकाल का दुष्काल या अकाल, सुकीर्ति का हो जाएगा अपकीर्ति, सुकृति का हो जाएगा दुष्कृति, सुकृत्य का हो जाएगा कुकृत्य या फिर दुष्कृत्य, सूक्ष्म का हो जाएगा विशाल, सुख का दुख, सुखद का दुखद, सुखांत का दुखांत, सुखान्वित का दुखान्वित, सुखी का दुखी, सुख्यात का कुख्यात, सुगंध का दुर्गंध, सुगंधित का दुर्गंधित, सुगति का हो जाएगा दुर्गति या फिर फजीहत, सुगम का हो जाएगा दुर्गम या कठिन, सुडौल का बेडौल, सुदूर का सन्निकट, सुदूर मतलब है बहुत दूर, सन्निकट मतलब पास में, सुधा का विष या फिर हलाहल, सुधा मतलब होता है अमृत, सुधारे का हो जाएगा असुधारे, सुनाम का दुर्नाम, सुनी का अनसुनी, सुपथ का कुपथ। अगर स लगा होता है उसके आगे अगर उसका विलोम लगाना हो तो क लगा देते हैं, जैसे सुपथ का कुप कुपथ, सुपुत्र का कुपुत्र, इस तरीके से। सुपरिणाम का दुष्परिणाम, सुपाच्य का कुपाच्य। देखिए सुपाच्य सु है तो इसका विलोम लगा दिया कुपाच्य, कु लगा दिया। सुपात्र का कुपात्र, सुपुत्र का कुपुत्र, सुपूत का कुपूत, सुप्रबंध का कुप्रबंध, सुप्रयोग का कुप्रयोग, सुफल का कुफल, सुबुद्धि दुर्बुद्धि।
देखिए, सुबुद्धि का कुबुद्धि नहीं होगा, सुबुद्धि का दुर्बुद्धि, सुबोध का दुर्बोध, सुमति का कुमति, सुमार्ग का कुमार्ग, ओके। स्वार्थ का परमार्थ, स्वार्थी का परार्थी, स्वावलंबी का परावलंबी, स्वास्थ्यकर का अस्वास्थ्यकर, स्वीकार्य का अस्वीकार्य, स्वीकृत का अस्वीकृत, और स्वीकार करना का अस्वीकार करना, स्वीकृति का अस्वीकृति, हंसना का रोना, हत का अहत, हथियारबंद निहत्था, हमदर्द बेदर्द, हयादार बेहया, हर्ष का विषाद, हल्का का भारी, हल्का फुल्का का भारी भरकम, हानि का लाभ, हार का जीत, हास का रुदन, ध्यान रखिएगा, हास का रुदन, हिंसक का अहिंसक, हिंसा अहिंसा, हित अहित, हितकर अहितकर, हितकारी का हो जाएगा अहितकारी, होनी का अनहोनी, ह्रस्व का दीर्घ और ह्रास का वृद्धि, ठीक है। तो इस तरीके से हमारे यहाँ पे ख़त्म हो जाते हैं, ओके। तो इस तरीके से हमारे यहाँ पे ये जो विलोम शब्द थे वो ख़त्म हो जाते हैं। मिलते हैं आपसे फिर नेक्स्ट वीडियो में दूसरे हिंदी के टॉपिक के साथ। तब तक आप इसको रिवाइज़ करते रहिए।